हेलो फ्रेंस मैं मॉनिका आपकी गार्डनर दोस आज आपसे यह डेजी के बारे में बात करूंगी यह कॉमन डेजी का प्लांट है एस्टरेसी फैमिली के होते हैं एस्टर भी जो एस्टर पे मैंने वीडियो एक दो दिन पहले बनाई है वो भी एस्टरेसी के हैं जर्बेरा देजी होता है तो यह सब विलॉंघ करते हैं और हैं इनमें यह देखिये इसके फ्लांट भी Dent और अब स्कारे बहुँ बहुत अच्छा प्लांट है तो आप प्लांस का डेजी के प्लांट है और सक दिक्या करता है लग लगा दें किसी आपको क्यारी वग्यार में लगाने हैं तो बहुत सुन्दर लगते हैं जल्दी से कवर कर लेते हैं और अच्छा मिलता है धूप इनको फूल चाहिए आप इसको अच्छी धूप में रखिए खुली धूप में लेकिन फूल में जैसे चार पांच शे घंटे क अच्छी की दूप मिले ऐसे में रख लेकिन पानी जो हैं मिट्टी मोइस्ट रहने चाहिए मिट्टी अगर सूखी रहेगी फिर यह पौदा फूल नहीं देगा चले गई गर्मी में रख रहे हैं या कहीं भी रख रहे हैं वैसे तो दूप में इसको चलेगा यह वैसे वै यह छेंद लें और यह फिर को कोपीट लें तो पानी थोड़ा सा कम ढपके ड हैं दूट कोपीट थोड़ा सा पानी होड़ाइब फ्लासoden के बहुत रंगों में आता हैं जाती हैं बहुत भी बहुत से रंगों के होते हैं। फूल आते हैं मिट्टी की बात कर ली हमने धूप फूल देना है और पानी देना तो प्रस्ति की हम बात करते हैं तो जैसे मैं सारे पॉदों को देती हूं जब फ्लारिंग का सीजन है तो हर हफते या दस दिन में एक बार इनको लीकवड फेटिलाइजर देना मैं अभी सोच लिखर दे रही हो मैं अपने प्लांच को दो एक लिक वर फेटिलाइजर पे भी विडियो बना देते हूं कि मैं कैसे देती हूं तो वह बहुत दिखा हम लो सकते हैं इसा यह फूल यह फ्लाब जाता है तो यह बीच बन जाता है जैसे मैंने यायसे को आपको एक यह देखये हैं यह यह देख यह सो ढहते हुड कि एह सबसके लेकिख सी और Super आई यह वो उसके तोर्टा सो डाक व्राउन फिल करिष है जैए लगे यह लगे हूए इसे इसा रहा नहीं देख़े पर आप इसे लए तोड़े फूल को अच्छी तरह जैसे फूल सूख जाए पौदे पर फिर उसको निकाल के और उसको फिर सुका लें थोड़ी देर एक दो दिन जो है वो च्छाया में उसको छुका बिल्कुल धूप में नहीं सुकाना है नहीं तो फूल ओवर ड्राय हो जाता है फिर उसमें अगले सीजन तर उसको छाया में एक दो दिन सुका लें और फिर उसके डबी में डालके रख लें उसको थोड़ी सी राक मिला दें इनके साथ ताकि इनमें कोई infection नहीं हो को फंजिसाइड मिला दें या राक मिला दें तो आपके बीच बच्चे रहते हैं अगले सीजन में यह लगा दें तो ऐसे एस्तेसी गुरू कर जाता है और एसनी ग्रों कर जाता है तो ऐसे इसका प्रॉपेगिशन बहुत आता है असानी से जयाยते हैं आप एक पॉदा एसक्थिर मेंसे आपके पॉदे सकते य۲ तो बाक तो सीजन में आपको श पून वह सूप पी नहला उस तरह की पत्य होती है इसके और बहुत खुब्सुरत प्लांट लगता है रंगों में भी अच्छा है बस जो स्पेंट फ्लाज उनको आप हठाते जाए अभी हमें बीजने चाहिए फरवरी मार्च में जब बीज चाहिए होंगे तो हम इनको सूप करने देंगे तो बस फिर हम बीज कलेक कर लेंगे और यह जमीन के साथ साथ ऐसे ऐसे फैलती है इसकी पत्यां यह तो यह बहुत जल्दी ग्राउंड को कवर करता है अगर आपको जमीन में क्यारी है ना आपके पास तो बहुत अच्छा लगता है यह उसमें लगाने के लगता है अगर आपको नर्सरी में मिले तो जरूर लाएं मेरे पास लास्ट यह नहीं था किस बर मुझे मिला नर्सरी में तो मैं ले आई हूं और मैं चाहती हूं आपको आप इंफ्रमेशन वाली वीडियो भी देखा करें चाहती हूं मैंसमें जित्ते भी प्लांट्स हैं आप और नाम आपको नहीं मिले तो फटा फटा आप common plants with names करके playlist मेरी खोल लें और उन plants को देख लें उन में से आपको आपके plant का identification मिल जाएगा identification मिलते ही फिर उस plant के बारे में मैंने information भी डाली होगी तो आप video भी search कर सकते हैं कोई भी टॉपिक लें आगे फंगार्णिंग लिखें जैसे के और ओफ एस्ट्रे क्या है यह डेजी के और ओफ डेजी फंगार्णिंग ऐसे लिखेंगे तो फट से यह वाला वीडियो खुल जाएगा जो आज मैं बना रही हूं तो इस तरह से आप कोई भी वीडियो आपना बालू तो उससे क्या होता है फिर मेरों को नए प्लांट लाके आपको नए नए प्लांट दिखाने का शौक कम होता जाता है तो इसलिए आप जरूर देखा करें और देखिए यह साथ में रननकुलस का फ्लार किल रहा है देखिए पौदा तो अभी चोटा सा ही है अब बा आ रहे है और यह देखिए यह श्याटिक लिली और यह देखिए मैंने एक ही बड़े से इसोला इंच का कुंडा है और इसमें मैंने 14 प्लांट लगाए है वान टू त्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टेन लेवन ट्वेल थर्टीन फोर्टीन प्लांट लगाए और इस सब दो दो हर अलग रंगों के हैं मतलब सात रंग के हो गए जैसा मुझे दिया है उन्होंने नर्सरी वालों ने तो इसमें सात रंग के फूल खिलने चाहिए और देखते हैं कितने क्या खिलते हैं वो बड्स देखिए कितनी अच्छी आई हुई है और मैंने इनके लगाने पर आपसे वीडियो शेयर किया था आप देखना यह वही इसी कुंडे में लगाए हैं यह सारे बल्स लगाए थे और अब यह देखिए इतने बड़े प्लांच हो गए तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिएगा शेयर और यह देखिए यह भी मैंने अलाइसम के बीज लगाए हुए थे देखिए कितने पौद हो गई है अलाइसम की बड़ी बड़ी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब रहिएगा ओके फ्रेंड्स बाइए